अप जो मेक्सिमम या पि लग बखान के शवाल होता है वो है वेकैंसी टाइमिंग में, इसकी वीकैंसी कितने सांखे अंतरां पर आती है, क्या एक साल के अंतरां पर आही जाती है, ये जो पिछला वेकैंसी फिर पूरे चारशा के बाध आएगी। तो क्या अगली वेकेंसी फिर से चार्षों के बाद आएगी, ये समचीर के बारें जानते हैं कि इसका वेकेंसी टाइमिंग क्या रता है, कितने साथ कि अंतरांग पर आती है, तो मैं आपको बता दो, ऐसा कोई डूल नहीं है कि ये चार्षों के बाद ही आएगी, या फिर प कोपैंट चाहिए होगा, तो उसकी जब बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, तब रिवर्टी बोड वेकेंसी निकलते है, और ऐसा वो 6 माईने के अंतरांग पर भी हो सकता है, 4 सार कंद्रांग भी हो सकता है, इसलिए वेकेंसी कभी भी आ सकते हैं, इसलिए आपनों तयानी को बिल्कु चाहिए रखे और कहीं पर कोई confusion नहीं रखी अपने मन में कि वेकेंसी चास्व के बाद ही आएगी तब ही हम तयारी कर रहे हैं